नमस्कार दोस्तों, welcome back to GK tricks. इस वीडियो में हम Rajasthan Gk की Spring Board Academy के नोट्स वाली जो हमारी सीरीज चल रही है इसको हम आगे बढ़ाते हैं। इस वीडियो में हम राजस्थान के लोक नाट्यों से संबंधित all question and fact cover करेंगे। तो ईमानदारी के साथ इस वीडियो को देखिएगा, मैंने सारे फैक्ट इंक्लूड किए हैं। अगर आपसे हो सके तो सारा मैटर आप कहीं पर लिख लीजिएगा और अगर आप बार बार इनका रिवीजन करेंगे तो आपको ये सारा मैटर याद हो जाएगा। और जब भी आपका एग्ज़ाम होगा तब देखिए आप पर कम से कम प्रेशर होगा, क्योंकि आपको उस समय लगेगा कि मुझे सब मैटर याद है। और ये तभी संभव है जब आप एग्ज़ाम से पहले ही अपनी तैयारी अच्छे से करें। तो शुरुआत करते हैं इस वीडियो की क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से। कुचामनी ख्याल के प्रवर्तक कौन हैं? तो देखिए मैं आपको डायरेक्टली आंसर बताऊंगा ताकि वीडियो देख लंबा ना बने। कुचामनी ख्याल के प्रवर्तक हैं लच्छीराम जी। तो थर्ड नंबर ऑप्शन यहाँ पर सही आंसर होगा। कुचामनी ख्याल किस क्षेत्र की प्रसिद्ध है? नागौर क्षेत्र की। तो आप ध्यान रखिएगा। इस ख्याल में महिलाएं भाग नहीं लेती हैं। महिला पात्रों की भूमिका कौन निभाते हैं? पुरुष। तो ये फैक्ट आप ध्यान रखिएगा। कुचामनी ख्याल के मुख्य कलाकार कौन हैं? तो देखिए इसका सही आंसर होगा कुचामनी ख्याल के जो मुख्य कलाकार है वो है Umang Raj. First number option यहाँ पर सही आंसर होगा। प्रवर्तक का जस्ट हमने आगे देखा था कौन थे? लच्छीराम जी। तो दोनों अलग अलग है, ये आप ध्यान रखिएगा। जो कुचामनी ख्याल है ये ओपेरा की तरह होती है, तो ये फैक्ट आप ध्यान रखिएगा। चांद नीलगिरी, राव रिडमल और मीरा मंगल ख्यालों की रचना किसने की? तो देखिए तीन ख्याल है यहाँ पर, ये इनका नाम आप ध्यान रखिएगा। इन तीनों ख्यालों की रचना की गई थी लच्छीराम जी के द्वारा। फोर्थ नंबर ऑप्शन यहाँ पर सही आंसर होगा। जो कुचामनी ख्याल है उसकी कुछ विशेषता यहाँ पर दे रखी है, इनके बारे में आप ध्यान रखिएगा। कुचामनी ख्याल का जो प्रदर्शन है वो खुले मंच पर किया जाता है। इनकी भाषा सरल और इनमें लोकगीतों की प्रधानता रहती है। तो ये फैक्ट आप ध्यान रखिएगा। शेखावटी ख्याल, जिसे चिड़ाबी ख्याल भी कहते हैं, के प्रवर्तक कौन है? तो देखिए सही आंसर होगा शेखावटी ख्याल के प्रवर्तक है Nanuram ji. Third number option यहाँ पर सही आंसर होगा। तो आप ये ध्यान रखिएगा। शेखावटी या फिर चिड़ाबी ख्याल के मुख्य कलाकार कौन है? तो दूलिया राणा। तो दोनों फैक्ट आप ध्यान रखिएगा। हीर रांझा, हरिचंद, भर्तृहरि, जयदेव कलाली, ढोला मरवण और आलादेव किस ख्याल की प्रमुख कहानियां हैं? तो देखिए जितने भी यहाँ पर एक कहानियाँ दे रखी है ये सभी है शेखावटी ख्याल की कहानियाँ। तो आप ध्यान रखिएगा, इन सभी का नाम आपको ध्यान में होना जरूरी है। एग्जाम में यहाँ से प्रश्न बना हुआ भी है और बन भी सकता है आगे, तो आपको ये सभी ध्यान रखना है। गुणीजन खाना के कलाकार किस ख्याल में भाग लेते थे? तो देखिए सही आंसर होगा जयपुरी ख्याल के अंतर्गत गुणीजन खाना के जो कलाकार है वो भाग लिया करते थे। तो ये फैक्ट आप ध्यान रखिएगा। जो जयपुरी ख्याल है इस ख्याल में महिलाएं भाग लेती हैं। नए प्रयोगों की अधिक संभावना होती है किस ख्याल के अंतर्गत? जयपुरी ख्याल के अंतर्गत। तो ये फैक्ट आप ध्यान रखिएगा।
जोगी जोगन, कान गुजरी, मियाँ बीबू, पठान, रसीली तंबोलन किस ख्याल की प्रमुख कहानियां हैं? तो देखिए यहाँ पर जितनी भी ये कहानियाँ दे रखी है ये सभी कहानियाँ हैं जयपुरी ख्याल की कहानियाँ, तो इनके बारे में आप ध्यान रखिएगा। अली बख्शी ख्याल किस क्षेत्र की प्रसिद्ध है? देखिए सही आंसर होगा अलवर क्षेत्र की प्रसिद्ध है अली बख्शी ख्याल, तो आप ये ध्यान रखिएगा। देखिए जो अली बख्शी ख्याल है ये अलवर में भी कहाँ की फेमस है? तो मुंडावर क्षेत्र की, तो आप ये ध्यान रखिएगा। और मुंडावर के नवाब अली बख्श के समय यह प्रसिद्ध हुई थी ये ख्याल, तो ये फैक्ट आप ध्यान रखिएगा। अली बख्श को अलवर का रसखान कहा जाता है, ये भी फैक्ट आप ध्यान रखिएगा। मेवाड़ के किन संत पीरों ने तुरा कलंगी की रचना की थी? शाह अली, तुकनगीर, दोनों कोई नहीं। देखिए इसका सही आंसर होगा इन दोनों ने रचना की थी तुरा कलंगी की, तो थर्ड नंबर ऑप्शन यहाँ पर सही आंसर होगा। तो ये फैक्ट आप ध्यान रखिएगा। देखिए उस समय चंदेरी की राजा ने इनके अभिनय से खुश होकर, किनके अभिनय से? शाह अली और तुकनगीर, इन दोनों के अभिनय से खुश होकर इनको तुरा कलंगी भेंट की थी, तो ये फैक्ट आप ध्यान रखिएगा। जो तुकनगीर हैं ये किसके पक्षकार थे? तो तुर्रा के, और शाह अली थे कलंगी के पक्षकार, तो ये फैक्ट आप ध्यान रखिएगा। तुर्रा और कलंगी किसका प्रतीक माना जाता है? देखिए सही आंसर होगा तुर्रा तो प्रतीक माना जाता है भगवान शिव का, कलंगी प्रतीक माना जाता है माँ पार्वती का। सेकंड नंबर ऑप्शन यहाँ पर सही आंसर होगा, तो आप ये ध्यान रखिएगा। देखिए इस ख्याल से संबंधित कुछ वर्ड हैं, कुछ टर्म्स है, वो आप ध्यान रखिएगा। एक है दंगल। दंगल क्या होता है? ये एक प्रकार की काव्यमय रचनाएं हैं जिनके माध्यम से शिव शक्ति संबंधी विचारों को लोगों तक पहुंचाया जाता है, तो आप ध्यान रखिएगा। और तुरक कलंगी के अंतर्गत ही जो संवाद होते हैं उनको कहा जाता है बोल, तो ये दोनों टर्म्स आप ध्यान रखिएगा। तुरा कलंगी को मेवाड़ में किसने लोकप्रिय बनाया था? सहेडू सिंह, हमीद बेग, दोनों कोई नहीं। देखिए करेक्ट आंसर होगा सहेडू सिंह, हमीद बेग, इन दोनों ने तुरा कलंगी को कहाँ पर लोकप्रिय बनाया था? मेवाड़ के अंतर्गत। आप ध्यान रखिएगा। तुरा कलंगी की कुछ विशेषताएं, इनके बारे में आप ध्यान रखिएगा। एकमात्र लोक नाट्य है जिसमें मंच की सजावट की जाती है। एकमात्र लोकनाट्य है जिसमें दर्शक भी भाग ले सकते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट है तुरा कलंगी के बारे में, तो इनके बारे में आप ध्यान रखिएगा। तुरा और कलंगी पक्ष के झंडे का रंग क्रमशः है। तो देखिए जो तुरा पक्ष है इसके झंडे का जो रंग होता है वो होता है भगवा, कलंगी पक्ष का जो झंडा है उसका रंग होता है हरा। फोर्थ नंबर ऑप्शन यहाँ पर सही आंसर होगा, तो आप ध्यान रखिएगा। और देखिए जो दोनों पक्ष हैं, दोनों पक्ष आपस में प्रतिस्पर्धामूलक संवाद करते हैं, इसको कहा जाता है गम्मत। तो ये टर्म भी आप ध्यान रखिएगा तुरा कलंगी ख्याल के संबंध में।
जयदयाल सोनी, चेतराम, हमीद बेग, ताराचंद और ठाकुर ओकार सिंह किस ख्याल के सर्वश्रेष्ठ कलाकार हैं? देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। जितने भी यहाँ पर ये कलाकार दे रखे हैं ये सभी कलाकार हैं फोर्थ नंबर ऑप्शन तुरा कलंगी ख्याल के। तो इन सभी का नाम आपको जरूर ध्यान में रखना है। अब जो तुरा कलंगी ख्याल है इसका प्रमुख केंद्र कहाँ पर है? तो गोसुंडा, चित्तौड़, निम्बाहेड़ और नीमच में। नीमच कहाँ पर है? मध्य प्रदेश के अंतर्गत। तो ये प्रमुख केंद्र है तुरा कलंगी ख्याल का। तो ये फैक्ट आप ध्यान रखिएगा। अलवर के लक्ष्मणगढ़ क्षेत्र की कौन सी ख्याल प्रसिद्ध है? देखिए सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सेकंड, जो ढप्पाली ख्याल है ये अलवर के लक्ष्मणगढ़ क्षेत्र की प्रसिद्ध है। और इस ख्याल का प्रमुख वाद्य यंत्र कौन सा है? डफ। तो ये फैक्ट आप ध्यान रखिएगा। करौली, सवाई माधोपुर, धौलपुर, भरतपुर व दौसा क्षेत्र की कौन सी ख्याल प्रसिद्ध है? देखिए सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट, जो कन्हैया ख्याल है ये इन सभी क्षेत्रों की प्रसिद्ध है। इस ख्याल के संबंध में कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट दे रखे हैं यहाँ पर। देखिए इसके अंतर्गत जो कहन है, कहन क्या है? मुख्य, ये देखिए कथा है, यहाँ पर पात्र लिख दिया गया है, थोड़ा सा आप ध्यान रखिएगा। ये मुख्य कथा है कहन, और जो मुख्य पात्र होता है उसको कहा जाता है मीडिया। तो दोनों फैक्ट आप ध्यान रखिएगा कन्हैया ख्याल के संबंध में, और किस क्षेत्र की प्रसिद्ध है ये भी आप ध्यान रखिएगा। धौलपुर के बाड़ी बसेड़ी क्षेत्र की कौन सी ख्याल प्रसिद्ध है? देखिए करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर थर्ड, भेंट के दंगल। लालसोट, दौसा व सवाई माधोपुर क्षेत्र की कौन सी ख्याल प्रसिद्ध है? देखिए करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर फोर्थ, जो हेला ख्याल है ये लालसोट जो कि दौसा में पड़ता है, इसके अलावा दौसा और सवाई माधोपुर, इन सभी क्षेत्रों की प्रसिद्ध है हेला ख्याल। इस हेला ख्याल के प्रमुख प्रेरक कौन है? तो शायर हेला। ये फैक्ट आप ध्यान रखिएगा। इस ख्याल का मुख्य वाद्य यंत्र है नौबत। तो ये दोनों फैक्ट आप ध्यान रखिएगा। कुछ विशेषता यहाँ पर दे रखी है हेला ख्याल के संबंध में। जो प्रमुख विशेषता है वो है इस ख्याल की हेला देना, यानी लंबी टेर में आवाज़ देना। तो ये आप ध्यान रखिएगा। बम, बम क्या होता है? जो बड़े नगाड़े होते हैं उसको बम कहा जाता है। बम के साथ में इस ख्याल का प्रारंभ होता है। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट है, ये सभी आप ध्यान रखिएगा हेला ख्याल के संबंध में। नौटंकी लोक नाट्य के प्रवर्तक कौन है? देखिए सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सेकंड, भूरीलाल जी है नौटंकी लोक नाट्य के प्रवर्तक। नौटंकी के मुख्य कलाकार कौन है? तो गिरिराज प्रसाद। तो ये फैक्ट आप ध्यान रखिएगा। जो नौटंकी है इसमें नौ प्रकार के वाद्य यंत्रों का प्रयोग किया जाता है। यह लोकनाट्य हाथरस शैली से प्रभावित है। तो ये सारे फैक्ट आप ध्यान रखिएगा। नौटंकी किस क्षेत्र का प्रसिद्ध लोकनाट्य है? करेक्ट आंसर होगा भरतपुर क्षेत्र का प्रसिद्ध है नौटंकी लोकनाट्य। तो आप ध्यान रखिएगा। नौटंकी की कुछ प्रमुख कहानियां हैं, कौन कौन सी? अमर सिंह राठौड़, हरीशचंद्र तारामती, आल्हा उद्दल, लैला मजनू और सत्यवान सावित्री। तो ये सारे फैक्ट आप ध्यान रखिएगा।
रम्मत लोक नाटक किस क्षेत्र में सावन के महीने में तथा होली के अवसर पर किया जाता है? तो देखिए जो रम्मत है ये किया जाता है जैसलमेर बीकानेर के अंतर्गत सावन के महीने में और होली के अवसर पर। तो ये फैक्ट आप ध्यान रखिएगा। नीचे वाला भी फैक्ट इंपॉर्टेंट है। देखिए बीकानेर के अंतर्गत जो पुष्करणा ब्राह्मण है उनके द्वारा जो पाठ होते हैं, पाठों पर इनका आयोजन किया जाता है रम्मत का। तो ये फैक्ट आप ध्यान रखिएगा। रम्मत को जैसलमेर में किसने लोकप्रिय बनाया था? सही आंसर होगा तेज कवि ने। फोर्थ नंबर ऑप्शन यहाँ पर सही आंसर होगा। देखिए जो तेज कवि है इनकी सबसे प्रसिद्ध रम्मत थी स्वतंत्र बावनी, जिसको इन्होंने किसको भेंट की थी? महात्मा गांधी को। तो फैक्ट आप ध्यान रखिएगा। तुलसीदास, मनीराम व्यास, फागू महाराज, सुआ महाराज किस लोक नाट्य के कलाकार हैं? देखिए ये भी प्रश्न काफ़ी अधिक इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर हमारा सही आंसर होगा, जितने भी यहाँ पर ये दे रखे हैं ये सभी कलाकार हैं ऑप्शन नंबर सेकंड रम्मत के। तो आप ये ध्यान रखिएगा। और देखिए कुछ इंपॉर्टेंट कहानियाँ दे रखी है रम्मत की, कौन कौन सी? आचार्यों की चौक की, अमर सिंह की रम्मत और बारह गुवाड़ की हेडऊ मेरी की रम्मत। तो आप ये ध्यान रखिएगा। रम्मत की शुरुआत किसने की थी? तो जवाहरलाल जी ने इसकी शुरुआत की थी। तो आप ये फैक्ट ध्यान रखिएगा। किसके संबंध में? तो रम्मत के संबंध में। आगे चलते हैं। जयपुर की प्रसिद्ध लोक नाट्य तमाशा किसके समय में लोकप्रिय हुआ था? देखिए ये लोकप्रिय हुआ था सवाई प्रताप सिंह के समय। तो आप ध्यान रखिएगा, सवाई प्रताप सिंह ने महाराष्ट्र से एक व्यक्ति को लाया था इस तमाशा को बढ़ावा देने के लिए, जिसका नाम है बंसीधर भट्ट। तो आप ध्यान रखिएगा। मुख्य रूप से जो तमाशा लोकनाट्य है ये कहाँ का है? महाराष्ट्र का। तो ये फैक्ट आप ध्यान रखिएगा। खुले मैदान में तमाशा का आयोजन क्या कहलाता है? तो देखिए सही आंसर होगा फोर्थ नंबर ऑप्शन अखाड़ा। नीचे वाला फैक्ट भी देखते हैं। जयपुर की प्रसिद्ध नृत्यांगना कौन है? गौहर खान, जो कि तमाशा के अंतर्गत भाग लिया करती थी। तो ये फैक्ट आप ध्यान रखिएगा। फूलजी भट्ट, गोपी कृष्ण भट्ट, वासुदेव भट्ट किस लोक नाट्य के कलाकार हैं? देखिए सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट, तमाशा के ये प्रमुख कलाकार हैं। तो इनका नाम आप ध्यान रखिएगा। तमाशा के संबंध में कुछ जो प्रमुख कहानियां हैं वो यहाँ पर दे रखी है। गोपी कृष्ण व्रतरी का तमाशा, जोगी जोगन का तमाशा, जुट्टन मियाँ का तमाशा। मेवाड़ में भील जनजाति का लोक नाट्य जिसमें केवल पुरुष भाग लेते हैं, जो रक्षाबंधन के अगले दिन से लेकर 40 दिन तक चलता है। तो ये लोक नाट्य कौन सा है? करेक्ट आंसर होगा गवरी लोक नाट्य, सेकेंड नंबर ऑप्शन। तो इसके संबंध में जितने भी एक्स्ट्रा फैक्ट वो देख लेते हैं। जो ये लोकनाट्य है ये शिव भस्मासुर की कहानियों पर आधारित है।
इसमें जो मुख्य सूत्रधार होता है उसको कहा जाता है कुटकुटिया, हास्य कलाकार को कहा जाता है झटपटिया, शिव जी को कहा जाता है राईबुडिया। तो ये आप ध्यान रखिएगा। और देखिए इसके अंतर्गत जो मुख्य वाद्य यंत्र है जिनका प्रयोग किया जाता है वो है ढोल, थाली और मादल। तो ये सारे फैक्ट आप ध्यान रखिएगा गवरी नाट्य के बारे में। भवई लोक नाट्य किस संभाग में भवई जनजाति द्वारा किया जाता है? देखिए सही आंसर होगा थर्ड नंबर ऑप्शन उदयपुर के अंतर्गत, जो उदयपुर संभाग है उसके अंतर्गत। अब देखिए जो मुख्य पात्र हैं उनको कहा जाता है सग्गा जी और सगी जी। कलाकार मंच पर आकर अपना परिचय नहीं देते हैं भवई लोकनाट्य के अंतर्गत। मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट यहाँ पर दे रखा है, शांति गांधी के नाटक जसमल ओडन पर आधारित भवई नाट्य सबसे अधिक लोकप्रिय हुआ था। मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट है, कई बार का एग्जाम आ चुका है, ये फैक्ट आप ध्यान रखिएगा। चारबेत लोकनाट्य कहाँ का प्रसिद्ध है? देखिए सही आंसर होगा सेकंड नंबर ऑप्शन टोंक का प्रसिद्ध है चारबेत लोकनाट्य। मुख्य रूप से ये कहाँ का लोकनाट्य है? अफगानिस्तान का, जो कि पश्तो भाषा में प्रस्तुत किया गया था, जिसको बाद में स्थानीय भाषा में किसने प्रस्तुत किया था? करीम खान के द्वारा। तो फैक्ट आप ध्यान रखिएगा। चारबेत लोकनाट्य का प्रमुख वाद्य यंत्र है डफ। किस लोकनाट्य का मुख्य कलाकार बहरूपिया कहलाता है? देखिए सही आंसर होगा फोर्थ नंबर ऑप्शन स्वांग का जो मुख्य कलाकार है वो कहलाता है बहरूपिया। स्वांग कहाँ का प्रसिद्ध है? तो भीलवाड़ा का। और देखिए एक स्वांग का मेला लगता है मांडल भीलवाड़ा के अंतर्गत चैत्र कृष्ण त्रयोदशी को, जिसे नहरों का स्वांग कहा जाता है। ये फैक्ट आप ध्यान रखिएगा। जो मुख्य कलाकार है स्वांग के उनका नाम है परशुराम जी, और सबसे अधिक फेमस है इसके लिए जानकीलाल भांड, जिनको मंकी मैन के नाम से भी जाना जाता है। तो इन सभी के बारे में आप ध्यान रखिएगा। कपड़े के पर्दे पर देवी देवताओं से संबंधित चित्र बनाना क्या कहलाता है? करेक्ट आंसर होगा फर्स्ट नंबर ऑप्शन फड़। फड़ से संबंधित सारे फैक्ट नीचे दे रखे हैं, इनको देख लेते हैं। भीलवाड़ा का जो जोशी परिवार है और शाहपुरा का छिपा जो जाति है फड़ बनाने के लिए जानी जाती है। पार्वती जोशी पहली महिला कलाकार है फड़ की। और जो श्रीलाल जोशी हैं इन्होंने फड़ को राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय पहचान दिलाई थी। ये सारे फैक्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इन सभी के बारे में आप ध्यान रखिएगा। कहाँ की मूक रामलीला प्रसिद्ध है? तो सही आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर फर्स्ट बिसौ झुंझुनू की मूक रामलीला प्रसिद्ध है। कहाँ पर धनुष भगवान राम द्वारा न तोड़ा जाकर जनता के द्वारा तोड़ा जाता है? तो सही आंसर होगा फोर्थ नंबर ऑप्शन अटरू बारा के अंतर्गत। कहाँ की वेंकटेश रामलीला प्रसिद्ध है? तो सही आंसर होगा भरतपुर की। रासलीला किस क्षेत्र की प्रसिद्ध है? तो देखिए रासलीला किस क्षेत्र में प्रसिद्ध है? फुलेरा जयपुर, कामा भरतपुर दोनों या फिर कोई नहीं। करेक्ट आंसर होगा दोनों। फुलेरा और कामा इन दोनों क्षेत्रों की प्रसिद्ध है रासलीला।
घोर लीला किस क्षेत्र की प्रसिद्ध है? देखिए सही आंसर होगा जो घोर लीला है ये प्रसिद्ध है आबू क्षेत्र की। सेकंड नंबर ऑप्शन यहाँ पर सही आंसर होगा। और देखिए जो सनकादिक लीला है ये कहाँ की प्रसिद्ध है? ये है चित्तौड़गढ़ क्षेत्र की प्रसिद्ध लीला। तो ये सारे फैक्ट आप ध्यान रखिएगा। तो देखिए लोक नाट्य से संबंधित सारे फैक्ट मैंने आपको यहाँ पर कवर करवा दिए हैं। और देखिए एग्जामों में क्वेश्चन यहीं से बनते हैं। अगर आपको ये मैटर याद है तो निश्चित ही आप अच्छी स्थिति में हैं। तो अगर आपने ये मैटर नहीं लिखा है तो आप एक बार लिख लीजिएगा। और आज का हमारा जो कमेंट वर्क है वो है नौटंकी किस क्षेत्र का लोकप्रिय लोकनाट्य है। अगर आपको इसका आंसर आता है तो कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताइएगा। अगर आप अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हैं तो आपको ज़रूर टेलीग्राम चैनल से जुड़ना चाहिए, जिसका नाम है GK Tricks Education. और देखिए जो हमारी नेक्स्ट क्लास रहेगी वो रहेगी राजस्थान के लोक नृत्यों से संबंधित। देखिए राजस्थान के जितने भी एग्जाम हुए हैं जिनमें लोक नृत्यों से जितने भी फैक्ट एग्जाम में पूछे गए हैं और Spring Board Academy के जो नोट्स है उन सभी का एक जो मैटर मैं आपको एक जगह उपलब्ध करवाऊंगा नेक्स्ट वीडियो के अंतर्गत। तो नेक्स्ट क्लास में आप उसको देख पाएंगे। तो ईमानदारी के साथ इस सीरीज को आप फॉलो रखिएगा। और चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। मैं काफ़ी इंपॉर्टेंट जो ये मैटर है ये आपको प्रोवाइड करा रहा हूँ। मुझे काफ़ी अधिक समय लग रहा है, लेकिन मैं आपको कंटिन्यू रूप से ये सारा मैटर उपलब्ध करवा रहा हूँ, तो आपको इसका फ़ायदा ज़रूर उठाना चाहिए। आप इसका फ़ायदा तभी उठा पाएंगे जब आप इसको कहीं पर लिख लेंगे और बार बार इनका रिवीजन करेंगे। तो आगे आपकी इच्छा है लिखें या ना लिखें। तो चलिए इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो लाइक शेयर जरूर करिएगा। धन्यवाद।